Deoria में बिजली विभाग की लापरवाही से लोग अंधेरे में जीवन जीने को मजबूर हैं। आपको बता दें कि दो साल पहले राजीव गांधी विद्युतीकरण योजना के तहत गांव में बिजली की तार डाली गई थी, जिससे लोगों को एक उम्मीद मिली थी, जिसके चलते लोगों ने बिजली कनेक्शन के लिए फॉर्म भी भर दिए थे, लेकिन बिजली विभाग की लापरवाही से आज तक लोगों को बिजली नहीं मिल पाई है। इतना ही नहीं, बिना बिजली के ही लोगों को बिजली का बिल भी थमा दिया गया है।
परेशानी है बिल अइले नइखे बिल लाइन लगल नइखे बिल आवतिया।
गांव में लाइन नइखे आ बिल आवताटे।
हाँ हम्म गाँव के बात आई हमनी के नहीं
हाँ हाँ।
ऑफिस ऑफिस में गई रहल कबो बिजली ऑफिस?
हाँ बिजली अभी हमने बाबू की मंदिर कहनी तो कही।
वहीं ग्राम प्रधान का कहना है कि गांव की परेशानी को लेकर आला अधिकारियों से कई बार लिखित तौर पर शिकायत की गई है, लेकिन हर बार खोखले भरोसे दिए जाते हैं।
हमारे ग्राम सभा जरही में बहुत समस्याएं हैं, जिसमें इस समय मूलभूत समस्या जो है बिजली की है। दो साल पहले राजीव गांधी विद्युत योजना के तहत पिपरहुआ में कनेक्शन तार लगा और तार लगने के बाद तार तक ही सीमित रह गया। यहाँ तार को देखते हुए जनता जनार्दन जो पब्लिक है वो कनेक्शन ले ली, बिल भी आना लगे आने लगा और उसके बाद जनता पूरी तरह त्रस्त है।
भले ही योगी सरकार गांव में सुधार करने के लाख दावे कर रही हो, लेकिन बावजूद इसके बिजली विभाग सुधरने का नाम नहीं ले रहा है। Punjab Kesari Tv के लिए Deoria से विकास द्विवेदी की रिपोर्ट।